हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आपका आपनी यूटूब चैनल इंडिया दर्शन में दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से पावन भूमी रामरेखा धाम का दर्शन कराने हो ला हूँ तो दोस्तों वीडियो के आँ तक बने रहेगा और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीज़ेगे कहा जाता है कि भगवान राम माता सीता और लक्षमन के साथ 14 वर्ष के बनवास के दोरान 14 दिन तक यहां पर ठारे थे और सिम्डेगा की इस धर्ती को पईत्र कर गए रामरेखा धाम जारखन राज्य के सिम्डेगा जीले में इस्थित है इसकी दूरी सिम्डेगा से लगभग 25 किलो मिटर है दोस्तों यहां की प्राकृतिक सोंदर ही अध्भुद है वो आपको रामरेखा जाने के कर्म में रा की वादियों में खो जाएं और इस सुन्दर द्रिश्य को निहारते रहें जब इस सुन्दर वादियों को निहारते हुए आप पहाड़ों की तलहटी पर पहुंच जाएंगे तो आपको अध्भुद द्रिश्य देखने को मिलेगा दोस्तों इस धाम में बहुत ही दूर दूर से दर्शन के लिए आते हैं कार्तिक पूर नीमा में यहां पर भव्य मेला कायजन किया जाता है जिसमें सर्धालियों का जन सेलाब देखने को मिलता है तो दोस्तों देखिए हम लोग राम रेखा पहार पर पहुँच गये हैं और इस पहार घाटी के रास्ते से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं दोस्तों उसमें बहुत ही अच्छे खूबशूरत द्रिश्य देखने को मिल रहा है तो दोस्तों देखे हम लोग पहुंच गए हैं रामरेखा के मुख्य दोवार के पास तो दोस्तों इसी दोवार के माध्यम से अंदर जाया जाता है तो दोस्तों देखे यही रास्ता है जिस रास्ते के माध्यम से हम लोग रामरेखा पहार की तलहटी जहां रामरेखा, राममंदित, शीता ये बहुत ही खतरनाक घाटी भी है तो दोस्तों जब भी आप जाए इस घाटी से तो संभल कर जाएं लेकिन दोस्तों यहां खतरनाक होते होए भी इतनी सुंदर वादियों हैं कि दिल को चूलेते हैं इस पहाड के उपर अनेक अधुर वीश्वासनी द्रिस्याप को देखने को मिलेगा दोस्तों जिसे भगवान के चमतकार ही कहा जा सकता है तो दोस्तों इस रामरेखा धाम में बहुत से सरधालू अपनी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए आते हैं और जो सरधा से जो सचे मन से यहां पर अपना इच्छा रखते हैं उसकी इच्छा जरूर पुरा हो झाले सब्टबता है दोस्तों देखिए इस पहार इतनी पहार के उपर परह आपको एक से अभी अद्भढ दृस्त देखने को मिलेगा दोस्तों देखिए हम लोग आप पहुच गए हैं पहार के ऊपर तो चलिये देखते हैं क्या कि आभी हम लोग पNews UV आट राम रख़ाध दोस्तों राम रेखा दाम इतनी पहार को पर राम रेखा इसको लाभी अभी देखे उसके अब आगे बढ़ते हैं तो आगे देखिए इतने सुन्दर द्रिश्दिक रहें कि लगता है कि दोस्तों अभी ही चल जाएं ये राम रेखा के दर्शन के लिए तो दोस्तों आपको जब भी इस रामरेखा धाम में आने का मन करें आप कभी भी जा सकते हैं और एक बात बता दो यहां कार्थिक पूर्णिमा और माक पूर्णिमा में मेला कायजन की भव्य मेला कायजन किया जाता है तो दोस्तों आपको समय मिले तो जरूर इस मेले में जाईएगा और मेले के लुक्त उठाईएगा तो दोस्तों देखिए इस पहार के उपर देखिए ये रामरेखा बाबास का समाधी अस्थल है यहाँ पर जो रामरेखा बाबा थे उसका समाधिय अस्थल बनाए गया है तो दोस्तों आपको देखिए इतना अच्छा द्रिश्य है अच्छा लगता है यहाँ जाने के बाद की हम जन्नत में पहुँच गये हैं चारो तरब पहाड परवर अच्छे अच्छे पेड़ पर उधे पहार के उपर से देखने से पूरा शहर गाउं दिखता है दोस्तों यहाँ पर इसलिए यहां बहुत ही अच्छा लगता है तो दोस्तों देखिए हम लोग अब इस पहारी घाटी के रास्ता से रामरेखा धाम के मंदीर मुख्य दोआर पर पहुँच चुके हैं तो दोस्तों यह देखिए मंदीर का मुख्य दोआर है और इस मुख्य दोआर से हम अंदर की ओर जा रहे हैं तो दोस्तों देखिए इस मंदीर में आपको अभी अनेक मुर्तियां और बहुत ही अच्छे द्रीशे दिखने को मिलेंगे दोस्तों यह देखिए यहां पर गरूर देवता का परतीमा दीख रहा है उसके बाद देखिए यहां पर यह महाबली हनुमान जी का परतीमा स्था पित है यहां देखिए आगे दिख रहा है गुप्ठा के नीचे देखिए यहां पर इतना अच्छा गुप्त गंगा है यहां देखिए पहार की तलहट्टी एतने उच्चाई पर होने के बाज़ों यहां पानी है दोस्तों यहां के पानी कभी नहीं सुकता है दोस्तों देखिए इसी ओगुप्ठा है जहां पर भगवान राम माता सिता और लक्षमन बनवास के दोरान ठहरे थे दोस्तों यहां पर बहुत ही अच्छा मंदिर बनाये गया है गुप्ठा के अंदर यह देखिए दोस्तों यह भगवान राम के चरन पादू का है दोस्तों इसके चीतर अंकित है देख लीजिए दिख रहा है दोस्तों उतना च्छा सने दिख पा रहा है लेकिन कुछ दिख रहा है तो दोस्तों उसके बाद देखिए यहां पर पोईत्र जल कुंड है जिसे सीता कुंड के नाम से भी जान पर जब भी आप ये राम रेखा धाम जाए तो इसी जल से अश्नान करें और पोईत्र हो जाए तो दोस्तों देखिए यहां पर अगनी कुंड है यहां पर अभी भी जाने से गर्मी का एसास होता है दोस्तों यह अगनी कुंड देख लिए यह अधुद जगह है जहां आपको जाने के बाद और ही अच्छा से देख पाएंगे यह वीडियो में उस तरह से नहीं दिखा पा रहे हैं लेकिन हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपको अच्छे से दिखा पाएं यह देखिए रामरेखा बाब देवराहा बाबा का यहां पर परतिमा स्थापित है यह गुफा के अंदर का द्रिश है दोस्तों गुफा के अंदर इतना अच्छा से बनाया गया है कि लगता नहीं है कि यह गुफा है लेकिन यह दोस्तों यह गुफा के अंदर ही बनाये गया है यह पहाड के नीचे है द दोस्तों ये मंदिर के अंदर बहुत ही अच्छा द्रीश से देखने को मिलेगा और आप सच्चे मन से जब अपना जो भावना है उसको रखिएगा जो इच्छा उसको रखिएगा तो जरूर पूर्ण होगा दोस्तों इसलिए जब भी जाएं आप रामरेखा धाम तो भगव सब्सक्राण कावदर संद जरूर करें ठीक है दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही थाइंक यू अ गलत टूर झाला है